गाइस कुछ समय से मेरे व्हाट्सएप पर, मेल पर एंड पेटीएम एप्लीकेशन में एसबीआई रुपे कार्ड का ऑफर आ रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम इस कार्ड को अप्लाई करके दिखाएँगे, इसके चार्ज क्या है, बेनिफिट क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, सब कुछ इस वीडियो में समझने वाले हैं। इस कार्ड का नाम है एसबीआई पेटीएम कार्ड और ये न्यूली लॉन्च हुआ है और ये जो क्रेडिट कार्ड है ये आपको मिलता है रुपए नेटवर्क पे। तो हम इसको अपने किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में लिंक करके और पेमेंट करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस कार्ड पर आपको मिलता है अच्छा खासा कैशबैक। तो सारी जानकारी समझेंगे इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। नमस्कार, मेरा नाम मनीष प्रजापति, आप सभी का एक बार फिर से वेलकम एक न्यू वीडियो में। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अगर पसंद आती तो एक लाइक जरूर कर देना।
तो guys Paytm SBI RuPay card का ऑफर हमारे लिए पेटीएम ने कम से कम दो तीन जगह दिया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पर एक मेल देख सकते हैं। यहाँ पर हमारे लिए Paytm SBI RuPay card का ऑफर मिला हुआ है और ये जो मेल आया हुआ है ये ऑफिशियल पेटीएम की मेल आईडी से आया हुआ है। इसके अलावा देखिए पेटीएम के ऑफिशियल व्हाट्सअप नंबर से हमारे पास इस प्रकार का एक व्हाट्सअप पर एसएमएस आया हुआ है, जहाँ पर लिखा हुआ कॉन्ग्रेचुलेसन और यहाँ पर बताया गया कि आप पचास हज़ार रुपये तक की बचत कर सकते हैं और आप अपना जो Paytm S B I RuPay credit card है इसको अप्लाई कर लीजिएगा। इसके अलावा जब भी हम अपना पेटीएम एप्लीकेशन ओपन करते हैं तो यहाँ पर बार बार हमारे लिए इस प्रकार देखिए जो ऑफर है Paytm S B I RuPay card का, ये यहाँ पर दिखाता रहता है। तो फिर हमारे लिए भाई यहाँ पर पेटीएम ने मजबूर कर दिया इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए। तो हमने सोचा कि जब Paytm S B I card apply कर ही रहे हैं तो एक वीडियो शूट भी कर लेते हैं। सो आप इस वीडियो को देखिएगा और आपको हम लाइव दिखाएंगे इस कार्ड को अप्लाई करके कार्ड मिलता है कि नहीं मिलता है वो तो पता नहीं, लेकिन सारा प्रोसेस आपको हम बताएंगे इस वीडियो में। इसके चार्ज क्या है, इसके बेनिफिट क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, कौन-कौन से लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं और कैसे अप्लाई करना है, ये सारा प्रोसेस आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगा। तो इस कार्ड को आप कई तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्टली जो मेल है यहाँ पर देखिए इस प्रकार का आया हुआ है, इस पर अप्लाई का ऑप्शन रहेगा, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर व्हाट्सएप पे यहाँ पर जो अप्लाई का ऑप्शन रहेगा आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। तो अगर आपको Paytm S B I RuPay card apply करना है तो इसके लिए आपको अपना पेटीएम एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। तो आपको इधर ही कहीं पे इसका जो बैनर है वो देखने को मिल जाएगा। अगर आपको कोई बैनर नहीं मिलता है तो आप सिंपल सा सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और यहाँ पर आप सर्च करिएगा क्रेडिट कार्ड, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा देखिए क्रेडिट कार्ड का, तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। और अगर आपके लिए इस क्रेडिट कार्ड का ऑफर मिला होगा तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको दिखा देगा। हमारे लिए यहाँ पर दिखा रहा है क्रेडिट कार्ड ऑन यूपीआई, यानी कि हम इस क्रेडिट कार्ड को अपने यूपीआई से लिंक कर सकते हैं। जो क्रेडिट कार्ड में मिलने वाला है ये रुपए नेटवर्क पे मिलने वाला है। तो इस क्रेडिट कार्ड का सबसे बढ़िया बेनिफिट तो ये यही मान सकते हैं कि हम इस क्रेडिट कार्ड को यूपीआई से लिंक कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड की कुछ बेनिफिट की, तो अगर आप अपने इस क्रेडिट कार्ड से पेटीएम ऐप द्वारा ट्रेवल्स बुकिंग करते हैं या फिर मूवी टिकट बुक करते हैं तो आपके लिए मिलता है यहाँ पर थ्री परसेंट का कैशबैक। बाकी आप अपने पेटीएम ऐप के द्वारा कुछ भी खर्च करते हो तो आपके लिए फिर यहां पर मिलता है टू परसेंट का कैशबैक। इसके अलावा ऑल अदर स्पेंड, यानी कि कहीं भी कुछ खर्चा करो तो आपके लिए यहां पर वन परसेंट का कैशबैक दिया जाएगा। अब यहां पर ये क्लियर नहीं है कि ऑल अदर स्पेंड में ये जो यूपीआई वाला फीचर है इसको काउंट करते हैं कि नहीं करते हैं। जहाँ तक उम्मीद है कि भाई इसको काउंट करेंगे और आपको यूपीआई पर भी यहाँ पर वन परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाएगा, बट इसकी हम गारंटी नहीं लेते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके लिए पेटीएम का जो फर्स्ट मेंबरशिप है वो बिल्कुल फ्री मिलता है, जिसकी वैल्यू यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये बताई गई है। इस क्रेडिट कार्ड पर आपके लिए फ्रॉड इंश्योरेंस मिलता है एक लाख रुपए का। बाकी जो भी यहाँ पर आप खर्चा करते हो इसको आप बड़ी आसानी से ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हो। वन परसेंट का यहाँ पर आपको फ्यूल सरचार्ज का बेनिफिट देखने को मिल जाएगा और आप अपने इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू अपने घर परिवार में किसी के भी तीन एड ऑन कार्ड जनरेट कर सकते हो। तो ये सारे के सारे बेनिफिट हैं इस क्रेडिट कार्ड के। अगर हम बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के चार्ज एंड फीस की, तो इसका देखो यहाँ पर एनुअल फीस बताया गया है ओनली four ninety nine plus GST, लेकिन ज्वाइनिंग फीस के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है। और ये क्रेडिट कार्ड आपको मिलता है एसबीआई की तरफ से। तो हमने एक बार एसबीआई की वेबसाइट पर जाकर के देखा तो यहाँ पर मालूम चला कि भाई इसका ज्वाइनिंग फीस है फोर नाइन्टी नाइन रुपये और इसका एनुअल फीस है फोर नाइन्टी नाइन रुपये। लेकिन पेटीएम वालों ने यहाँ पर देखो स्पष्ट रूप से लिख के रखा है annual fees for only four ninety nine, यानी कि ज्वाइनिंग फीस लेने के मूड में ये यहाँ पर नहीं है। अब देखते हैं आगे अगर कार्ड मिलेगा ज्वाइनिंग फीस लगता है कि नहीं लगता है, लेकिन यहाँ पर खुल के यहाँ पर कोई जानकारी इन्होंने नहीं बताई। कभी-कभी यहाँ पर आपको जो फोर नाइन्टी नाइन रुपये फीस दिख रहा है यहाँ पर आपके लिए चौदह सौ निन्यानवे रुपये भी दिख सकता है। तो आपको हम बता दें पेटीएम ने एसबीआई के साथ मिलकर के दो क्रेडिट कार्ड लॉन्च किए थे। यहाँ पर एक आता है इनका सिलेक्ट क्रेडिट कार्ड, उसका फीस है चौदह सौ निन्यानवे रुपये। तो आपको देख लेना है कौन सा कार्ड आपको ऑफर में मिल रहा है, यहाँ पर उसके हिसाब से आपको यहाँ पर फीस लगने वाला है। चलिए अब बिना किसी देरी के इस कार्ड को हम अप्लाई करते हैं। तो कार्ड अप्लाई करने के लिए हमने लिंक डाल दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप उस पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप हमारे उस लिंक से अपना क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हैं तो हमारे लिए उसका कुछ बेनिफिट हो जाएगा। तो आपकी मर्जी, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो हमने लिंक डाल दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आप, आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेटीएम एप्लीकेशन में। इसके बाद आपको कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर अप्लाई वाला ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डाल देना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, अपनी मेल आईडी डाल देना है, नीचे आपको अपना फादर्स नेम डाल देना है और अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल। इसके बाद यहाँ पर आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। नीचे यहाँ पर आपके लिए अपना एड्रेस ऐड कर लेना है, तो आप ऐड वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे और पूरा यहाँ पर अपना एड्रेस पिन कोड के साथ ऐड कर लेंगे। यहाँ पर ध्यान देना है, बताया गया है कि जो आप एड्रेस यहाँ पर ऐड कर रहे हैं यानी कि एड्रेस डाल रहे हैं, इस एड्रेस का आपके पास कोई प्रूफ होना चाहिए, जैसे कि आधार कार्ड, ड्राइवर लाइसेंस या वोटर आईडी कार्ड, पासपोर्ट। तो आप यहाँ पर अपना करंट एड्रेस डाल दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आप क्या काम करते हैं, सैलरीड पर्सन हैं आप या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो सैलरीड पर क्लिक करिएगा। तो यहाँ पर आपके हिसाब से ये पूछेगा कि आप किस कंपनी में काम करते हैं, आप किस पोस्ट पर हैं, तो आप यहाँ पर डाल देंगे। तो ये सारी जानकारी भरने के बाद आप इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर पेटीएम आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो चेक कर रहा है कि आपको कार्ड देगा कि नहीं देगा। तो भाई पता नहीं देगा कि नहीं देगा, एक बार देख लेते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना है।
और जैसे ही यहाँ पर आप एलिजिबल होते हैं तो आपको कार्ड मिलेगा, लेकिन भाई यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आपको कार्ड मिले। कुछ टाइम वेट करने के बाद देखिए इस प्रकार से यहाँ पर आपको ऑप्शन आता है। अगर कार्ड मिल रहा होगा तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा, अगर आपको कार्ड नहीं मिल रहा होगा तो यहीं से आपका जो क्रेडिट कार्ड है ये रिजेक्ट हो सकता है। नीचे देखिए आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर नाम दिखेगा आपको और यही नाम आपके कार्ड पे आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना जो ऑफिस एड्रेस है वो डालना पड़ेगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और ऑफिस एड्रेस यहाँ पर आपको ऐड कर लेना है जहाँ पर आप काम करते हैं। अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो आप अपनी कंपनी का जो एड्रेस है वहाँ पर डाल देंगे। अगर आपको ऑफिस है तो उसका एड्रेस डाल दीजिएगा। अगर आप बिजनेस करते हैं तो आप यहाँ पर जहाँ पर बिजनेस है आपका उसका जो एड्रेस है यहाँ पर आप डाल देंगे। तो ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और एक एक करके पूरा जो अपना एड्रेस यहाँ पर आप डाल दीजिएगा। एड्रेस डालने के बाद यहाँ पर सेव ऑफिस एड्रेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करिएगा।
अब नीचे देखिए आपको एक और परमानेंट एड्रेस अपना सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो अगर आपका आधार कार्ड वाला एड्रेस ही परमानेंट एड्रेस है तो आप यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और ऊपर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है सेम एज करेंट एड्रेस, तो आपको इस टिक पे क्लिक कर लेना है। तो ये ऑटोमेटिकली आपके जो परमानेंट एड्रेस है उसको आधार कार्ड वाले एड्रेस में कन्वर्ट कर देगा, तो आपको डालना नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आप रहते कहीं हैं और आपका आधार कार्ड वाला एड्रेस कहीं और का है तो आप यहाँ पर उसको डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको इस टर्म एंड कंडीशन को क्लिक करना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर ये फिर से चेक कर रहा है कि जो आपने एड्रेस दिया है उस एड्रेस पर हमारा सर्विस है या फिर नहीं है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है और जो भी यहाँ पर प्रोसेस होगा उसको यहाँ पर आगे आपको बताया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमसे बोल रहा है भाई link your credit card to UPI, तो पता नहीं ऐसा क्यों बोल रहा है, तो हम एक बार यहाँ पर लिंक वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और देखते हैं क्या होता है आगे। तो हमारे लिए यहाँ पर अपना अपार्टमेंट बुक करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पर अपार्टमेंट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपार्टमेंट बुक कर लेंगे।
गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो एप्लीकेशन है यहाँ पर दूसरे स्टेप पर आकर के रुक गया है, मतलब कि एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है और जो अपार्टमेंट है वो बुक हो चुका है। बस क्या होना है, डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने आएगा कोई, फिर आगे एप्लीकेशन प्रोसेस आगे बढ़ेगा और फिर फाइनली स्टेप पर कार्ड अप्रूव होगा। तो ये सारे प्रोसेस यहाँ पर अभी होने वाले हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि यहाँ पर आपको कोई भी आगे प्रोसेस नहीं होता है, इसी स्टेप पर आपका कार्ड मिल जाता है, आपको सीधा कार्ड मिल जाता है, वीडियो के से बोलती है और कुछ भी यहाँ पर आगे क्या होता है आपको डॉक्यूमेंट वगैरह नहीं लगते हैं। लेकिन कई बार बैंक को अगर लगता है तो बैंक फिर आगे आपका जो फिजिकल केवाईसी वगैरह करा सकती है, डॉक्यूमेंट वगैरह लेने आएगा एक बंदा और हो सकता है कि एक डिवाइस लाए वो आपका अंगूठा वगैरह लगवाएगा, तो ये भी यहाँ पर हो सकता है। और कई कई बार क्या होता है कि आपके ऑफिस का वेरिफिकेशन भी ये कर सकते हैं जा करके, अगर आपका बिजनेस है वो भी देख सकते हैं। तो ये क्रेडिट कार्ड का यहाँ पर चलता रहता है मामला, कई प्रकार से यहाँ पर जो है इसके प्रोसेस होते रहते हैं। तो अगर आपको ऐसा ऑप्शन आता है तो आपको अपना अपार्टमेंट है वो बुक कर लेना है। यहाँ पर एडिट अपार्टमेंट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आप एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना जो अपार्टमेंट है वो बुक कर लेंगे। यहाँ पर आपका करंट एड्रेस आपको दिखाई देगा कि इस एड्रेस पर एसबीआई की तरफ से कोई कर्मचारी आएगा, किस डेट को आएगा तो आपको यहाँ पर अपना डेट भी सिलेक्ट कर लेना है। जिस टाइम आप मिल सकते हैं तो यहाँ पर आपको, आपके हिसाब से आपको चार दिन का टाइम मिलता है। नेक्स्ट चार डे तक आप सिलेक्ट कर सकते हैं। टाइम आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कब आप घर पे अवेलेबल रहते हैं, तो यहाँ पर आप अपना टाइम सेलेक्ट कर लीजिएगा और अपडेट अपार्टमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से आपका जो अपार्टमेंट है ये बुक हो जाएगा। जैसे यहाँ पर आपकी केवाईसी वगैरह कंप्लीट होती है तो आपका कार्ड अप्रूव हो जाएगा और आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा। अब इससे आगे हमारा कोई प्रोसेस नहीं बढ़ रहा है, ये हमारा ऑफलाइन केवाईसी में चला गया है सारा का सारा प्रोसेस। तो अब कोई बंदा एसबीआई से आएगा, वो केवाईसी करेगा, उसके बाद क्या होता है तो आगे की अपडेट हम आपको दे देंगे। अगर कार्ड मिलता है तो आपको वीडियो बना देंगे और अगर वीडियो नहीं आती है तो समझ लीजिएगा कार्ड नहीं मिला। और ज़रूरी नहीं है कि सारे के सारे काम होने के बाद भी आपको कार्ड मिले, कई बार सब कुछ होने के बाद भी बैंक क्रेडिट कार्ड रिजेक्ट कर सकता है। सो आई होप कि आज की इस वीडियो में आप समझ गए होंगे किस प्रकार से आपको एसबीआई का रुपे क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना होता है। जानकारी अगर आपको पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना। किसी बैंक में अगर आपको क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेंगे सारे के सारे, आप अप्लाई कर लेना क्लिक करके। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।